आज का क्वेश्चन है the Boolean equation. यहाँ पर बुलियन इक्वेशन दी है, अ, y is equal to a bar b c plus a bar b c bar plus a b bar c bar plus a b bar c is to be implemented using only two input NAND gates. मतलब इस इक्वेशन को इंप्लीमेंट करना है with the help of NAND gate use करना है, और वो भी टू इनपुट NAND gate होंगे। तो आपको the minimum number of gates required is, मतलब आपको कितने NAND gates required होंगे मिनिमम नंबर, वो आपको बताना है। ठीक है, ऑप्शन है थ्री, फाइव, सिक्स एंड फोर। तो अब देख लेते हैं, y को हमने यहाँ पर लिख लिया। ये दो टर्म में देखिए, ये पहली और लास्ट वाली, इसमें c common है, इन दोनों में से हम c common ले लेंगे और ये जो दोनों टर्म है इनमें से c बार कॉमन ले लेंगे। तो c common लेंगे तो अंदर बचेगा a bar b plus a b bar, और इन दोनों में से c बार कॉमन लेंगे तो अंदर बचेगा a bar b plus a b bar. इन दोनों टर्म में से भी a bar b plus a b bar common आ रहा है, है ना, तो वो हम कॉमन ले लेंगे तो अंदर बचेगा a bar b plus a b bar, हमने कॉमन ले लिया है तो अंदर बचेगा सी प्लस सी कॉम्प्लीमेंट, जो कि हो जाएगा वन। तो आपका आंसर क्या आया, a bar b plus a b bar, जो कि बुलियन इक्वेशन है एक्स और गेट के लिए, मतलब ए और बी के बीच एक्स और ऑपरेशन है, मतलब ए एक्स और बी। अब अगर आपको एक्सॉर गेट पता है, एक्सॉर गेट बनाने के लिए आपको फोर NAND gates की जरूरत होती है। तो देखिए एक्सॉर गेट ये इस तरह से बनता है, इन फोर NAND gates की हेल्प से बनता है। तो अब फोर NAND gates की हेल्प से आउटपुट कैसे एक्सॉर आ रहा है वो हम देख लेते हैं कि यहाँ से ए गया, यहाँ से यहाँ पर भी ए आया, यहाँ पर ए गया, यहाँ पर भी ए आया, ये बी तो यहाँ पर बी और यहाँ पर भी बी गया। ठीक है, अब ये फर्स्ट NAND gate का आउटपुट क्या हो जाएगा, ए एंड बी और इसका कॉम्प्लीमेंट। ठीक है, तो यहाँ पर गया आपका ए एंड बी कॉम्प्लीमेंट और ए, तो इन दोनों के बीच नैंड मतलब क्या हो जाएगा, A and A B complement का होल कॉम्प्लीमेंट, मतलब जो दो वेरिएबल आते हैं, इनपुट आते हैं आपके, उन दोनों इनपुट्स के बीच एंड और फिर उसका कॉम्प्लीमेंट। इसी तरीके से यहाँ पर आउटपुट हो जाएगा, ये बी आ रहा है तो B and A B complements complement. ठीक है, अब ये जो दो इनपुट आ रहे हैं यहाँ पर वाई, ये जो दो इनपुट आ रहे हैं तो उन दोनों इनपुट्स के बीच एंड और फिर उसका कॉम्प्लीमेंट जो कि वाई हो जाएगा। ठीक है, तो हम वाई को क्या लिख लेंगे, y is equal to first input आपका क्या आया, B dot A B complements complement and, ये आपका पहला इनपुट है, एंड दूसरा इनपुट है आपका A dot A B complements complement, और because it is a NAND gate तो अभी तो एंड ऑपरेशन हुई है और उसके बाद हम इसका कॉम्प्लीमेंट लेंगे तब नैंड ऑपरेशन होगी, है ना, एंड और नॉट मिलकर नैंड ऑपरेशन होती है। तो ये इस तरह से लग गया है। अब हम यहाँ पर डी मॉर्गन्स थ्योरम लगा देंगे, तो ये जो एंड है वो और में चेंज हो जाएगा और इनके ऊपर एक एक कॉम्प्लीमेंट और आ जाएगा। तो एक एक कॉम्प्लीमेंट आने पर ये दोनों कॉम्प्लीमेंट एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, तो y is equal to क्या आ जाएगा, y is equal to B and A B complement plus A and A B complement. देखिए ये एक कॉम्प्लीमेंट है और यहाँ पर डी मॉर्गन्स थ्योरम लगा दिया है, इसलिए एक और कॉम्प्लीमेंट आ जाएगा, तो वो दोनों कॉम्प्लीमेंट कैंसिल करेंगे, अंदर का वैसे ही बचा हुआ है, है ना। यहाँ पर भी ये दोनों कॉम्प्लीमेंट कैंसिल कर देंगे तो अंदर का वैसे ही बचा है और ये जो एंड ऑपरेशन है वो और ऑपरेशन में चेंज हो गई, ठीक है। अब यहाँ पर हम ए बी कॉम्प्लीमेंट के ऊपर फिर से डी मॉर्गन्स थ्योरम लगा देंगे तो ये हो जाएगा बी एंड। अब यहाँ पर ए और बी के बीच एंड है तो वो और में चेंज हो जाएगा और इंडिविजुअल कॉम्प्लीमेंट आ जाएंगे, means A bar plus B bar plus A and यहाँ पर अंदर आ जाएगा A bar plus B bar, ठीक है। अब आप मल्टीप्लाई कीजिए तो ये आ जाएगा B A complement plus B B bar जो कि जीरो हो जाएगा, प्लस ए ए बार भी जीरो हो जाएगा और ए बी कॉम्प्लीमेंट तो प्लस ए बी कॉम्प्लीमेंट। तो देखिए आपका वाई is equal to आया ए एक्स और बी, है ना। तो आपको कितने NAND gates की ज़रूरत पड़ी है, फोर की, तो आपका ऑप्शन क्या आएगा, four. Thank you for watching the video. If you are liking our videos then please like, subscribe and share our channel.